दोस्तों, ये कहा जाता है कि आपको अगर ये दिखाना पड़ जाए कि आप धनवान हैं, आप एक amir admi हैं, तो समझ लीजिए कि आप अभी अमीर नहीं बने हैं। और दोस्तों, अगर आपको समाज में दिखाना पड़ जाए हर वक्त, हर गतिविधियों से, हर काम से कि आपकी समाज में बड़ी इज्जत है, तो अभी मान लीजिए कि आपके समाज में आपकी इज्जत नहीं बनी है। और इसके लिए हम कई जतन करते हैं और कभी-कभी तो इसके लिए बहुत ज़्यादा कर्ज लेते हैं और लोग दिखावे के लिए कर्ज ले लेके भारी कर्जे में डूब जाते हैं। और दूसरी तरफ हमारे समाज में बहुत ज़्यादा इज्जत है, ये बताने के लिए हम हर नए व्यक्ति के सामने अपने पुराने लोगों से अपेक्षा करते हैं कि वो हमसे बहुत ही तरीके से पेश आए और इसके लिए हम उसके ऊपर कई प्रकार के दबाव डालते हैं। और कभी-कभी तो ये दबाव इतना बढ़ जाता है कि हमारे पुराने जो लोग हैं उनसे हमारा बिगाड़ हो जाता है और नए लोग के सामने इज्जत बने चाहे ना बने, पुराने लोग के बीच जो रही सही इज्जत है वो भी बिगड़ जाती है। और दूसरी तरफ जब आदमी अपने दिल में ये बात डाल ले कि बस मुझे कुछ पैसे इसलिए कमाने हैं ताकि मैं अपने और अपने रिलेटिव और मेरे उन मित्रों की मदद हो जाए जो मेरे आड़े वक्त में काम आते हैं, और इसके लिए पैसे नहीं कमाने हैं कि मैं दूसरे के ऊपर पैसे का धौंस दिखाऊं, मुझे बस अपने लिए एक काम और अनलिमिटेड पैसे कमाने हैं। और जब ऐसा शांत माइंड से जब कोई काम करता है तो पैसे कमाने भी लग जाता है। और अगल बगल जब चर्चा होने लग जाए ना, तब समझ लीजिए कि वो व्यक्ति अमीर हो गया। और दूसरी तरफ जब आदमी ये बात ठान ले कि मुझे दूसरे के मान सम्मान मिलने से कोई मतलब नहीं है, मुझे बस लोगों को मान सम्मान देना है और लोगों के मान सम्मान देने से मेरा मान सम्मान कम नहीं हो जाएगा, और सबके साथ सब व्यवहार करने लग जाए और सब व्यक्ति को एक काम का व्यक्ति समझने लग जाए और उसके इस व्यवहार की चर्चा जब समाज में हर जगह होने लग जाए ना, तब समझ लीजिए उस आदमी का इज्जत और रिस्पेक्ट और स्टेटस समाज में बन चुका है। दोस्तों, दुनिया का कोई भी पर्सन रहे, ये दो चीज हमेशा चाहता है। एक, बहुत ज्यादा धन दौलत, ताकि उसे कभी कोई चीज की जरूरत ना पड़े और उसकी कोई कमी न खले और उसे हर लोग पूछे। और दूसरी चीज, समाज में इज्जत और रुतबा, एक स्टेटस चाहता है। और आप भी यही चाहते होंगे, मुझे पूरा यकीन है। अब ये आपको तय करना है कि मेरे बताए कौन से तरीके से आप चाहते हैं कि लोग आपको अमीर भी समझे और लोग आपको स्टेटस वाला भी समझे। दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा या खराब लगा, निश्चिंत होकर कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगर आपको मेरी कोई बात अच्छी लगी तो उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखिए। और संभव है कि मेरी कोई बात गलत भी लगी होगी या मैं कुछ गलत भी बता दिया होगा, आप उस गलत बात को भी कमेंट बॉक्स में लिखिए। और हाँ दोस्तों, यूट्यूब में तो वीडियो बहुत सारी रहती है, तो इसलिए मैं ये तो नहीं कह सकता कि मेरी वीडियो सबसे अच्छी है, लेकिन अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस टाइप के जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसका पहला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप इस वीडियो को सबसे पहले देख पाए। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और जन कल्याणकारी विचारों के साथ।